हरियाणा की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएँ और सब्सक्राइब करें STV HaryanaNews.
उधर प्रधानमंत्री narendra modi ने आज इस साल की तीसरी रेडियो कार्यक्रम मन की बात के जरिए देश को संबोधित किया। ये मन की बात कार्यक्रम का 75वां एपिसोड था। pm modi ने अपने संबोधन की शुरुआत जनता की ओर से भेजी गई चिट्ठियों पर चर्चा से की। पीएम ने कोरोना के बीच होली को लेकर भी सलाह दी और कहा कि कोरोना संकट से बचने के लिए दवाई और कड़ाई की जरूरत है। कोरोना संकट के मद्देनजर pm modi ने पिछले साल उठाए गए कदमों का भी उन्होंने जिक्र किया। उन्होंने कहा कि पिछले वर्षों, वर्ष में यह मार्च का ही महीना था जब देश ने पहला जन, जनता कर्फ्यू देखा था। इस दौरान प्रधानमंत्री modi ने जनता कर्फ्यू के बारे में बोलते हुए कहा कि पूरे विश्व के लिए एक अचरज बना, बन गया था। अनुशासन का ये अभूतपूर्व उदाहरण था। आने वाली पीढ़ियां इस एक बात को लेकर जरूर गर्व करेंगी।
देशवासियों नमस्कार। इस बार जब मैं मन की बात के लिए जो भी चिट्ठियां आती हैं, कमेंट्स आते हैं, भांति-भांति के इनपुट मिलते हैं, जब उनकी तरफ नजर दौड़ा रहा था तो कई लोगों ने एक बड़ी महत्वपूर्ण बात याद की। माई गॉव पर आर्यन श्री, बेंगलुरु से अनूप राव, नोएडा से देवेश, ठाणे से सुजीत, इन सभी ने कहा, modi जी इस बार मन की बात का 75वां एपिसोड है, इसके लिए आपको बधाई। मैं आपका बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूं कि आपने इतनी बारीक नजर से मन की बात को फॉलो किया है और आप जुड़े रहे हैं। ये मेरे लिए बहुत ही गर्व का विषय है, आनंद का विषय है। मेरी तरफ से भी आपका तो धन्यवाद है ही है, मन की बात के सभी श्रोताओं का आभार व्यक्त करता हूं, क्योंकि आपके साथ के बिना ये सफर संभव ही नहीं था। ऐसा लगता है मानो ये कल की ही बात हो जब हम सभी ने एक साथ मिलकर ये वैचारिक यात्रा शुरू की थी। पहली बार जनता कर्फ्यू शब्द सुना था, लेकिन इस महान देश की महान प्रजा की महाशक्ति का अनुभव देखिए। जनता कर्फ्यू पूरे विश्व के लिए एक अचरज बन गया था। अनुशासन का ये अभूतपूर्व उदाहरण था। आने वाली पीढ़ियां इस एक बात को लेकर के जरूर गर्व करेगी। उसी प्रकार से हमारे कोरोना वॉरियर्स के प्रति सम्मान, आदर, थाली बजाना, ताली बजाना, दिया जलाना, आपको अंदाज नहीं है कोरोना वॉरियर्स के दिल को कितना छू गया था वो। और वही तो कारण है जो पूरी साल भर वे बिना थके, बिना रुके डटे रहे। सभी से अपील भी है कि वैक्सीन जरूर लगवाएं। मैं ट्विटर, फेसबुक पर भी ये देख रहा हूं कि कैसे लोग अपने घर के बुजुर्गों को वैक्सीन लगवाने के बाद उनकी फोटो अपलोड कर रहे हैं। केरल से एक युवा आनंद नायर ने तो इसे एक नया शब्द दिया है, वैक्सीन सेवा। ऐसे ही संदेश दिल्ली से शिवानी, हिमाचल से हिमांशु और दूसरे कई युवाओं ने भी भेजे हैं। मैं आप सभी श्रोताओं के इन विचारों की सराहना करता हूं। इन सब के बीच कोरोना से लड़ाई का मंत्र भी जरूर याद रखिए, दवाई भी कड़ाई भी।
साइबर सिटी में एक।